तो वी आर डिस्कसिंग आर्पीएफ टैक्सिबिलिटी आर्पीएफ में देखो में हमें क्या-क्या याद रखना है रेकागनाइद प्रोविडेंट फंड में क्योंकि आर्पीएफ इद उनली इंपॉर्टन आस्पेट के उसमें बहुत सारे कंफूजन्स क्रियेट होते लोगोंको एक्जेंट अपटू 12% ऑफ सालेरी एक्समिटप्ो ट्वेलड परसेंट अपसालेरी और सालेरी का मीनिंग होता है यहां पर बेसिक सालेरी प्लस डिये इन टम्स टरंवर कमिशन तो इसका मीनिंग होता है सर इसके पर जो इंट्रेस्ट मिलता है यह इंट्रेस्ट भी एक्जेम्ट है, लेकिन तो 9.5% पर एनम तो अगर आपको 11% मिलता है, तो 1.5% का इंट्रेस्ट टैक्सेबल होजाएगा, 9.5% का एक्जेम्ट होजाएगा और जो ब्लमसम विड्रॉल होता है वो भी सर एक्जम्ट है लेकिन उसके कुछ कंडिशन्स है और कंडिशन्स अगर आप कंप्लाइ करते हो तो एक्जम्ट नहीं तो टैक्सेबल तो इस इस वाट वी है और इस पॉइंट का कि इस पॉइंट को यूज़ करके बहुत बार टैक इस वान करोड रुपीज उसका भी अगर आप सिंपली ट्वेल परसेंट लेते हो तो यार ट्वेल लाक रुपीज का टाक्स फ्री इंकम हो एजिली कमा सकता है वह एंप्लॉयर को बोल सकता है मुझे पैसे इतने सारे देनी की जरूत नहीं है बारा लाक रुपिया आप क्य स्क्रीमनेशन हो रहा था यह मिस यूटिलाइजेशन हो रहा था एक फंड का तो गवर्मेंट ने अभी मॉनिटरी लिमिट लगा दिया गवर्मेंट ने बोला यह ट्वेल लाक में का अप्टू सेवन पॉइंट पॉइंट फाइलाइक एक्जम्ट हो जाएगा और जो एक् फॉर पॉइंट फाइलाइक जो बज गया यह जो है ना यह टैक्सेबल हो जाएगा इस विल विकम टैक्सेबल बोलो पहले तो यह वाला समझा क्या आपको एक्जम्पल किसी का सालेरी अगर हंड्रिट लाक रुपीज है तो यह ऐसे चलता है आपको समझा क्या हाँ अप्टू 7.5 हमने मॉनेटरी लिमिट भी लगा दिया फिनांस एक 2020 में पहले इसके पर मॉनेटरी लिमिट नहीं था अभी हमने मॉनेटरी लिमिट लगा दिया ताकि इसका मिस उटिलाइजिशन ना हो अच्छा तो उन्होंने अभी क्या बोला देखो इसके आगे का पॉइंट थोड़ा समझने का ट्राइ करो इसको बोला जाता है अन्यूल एक्रीशन एक्रीशन मतलब सर इसमें जो पैसे अभी बढ़ेंगे मतलब इसका जो इंट्रेस्ट होगा तो इसका 7.5 लेका इंट्रेस्ट हो जाता है लेकिन जो यह एक्सेस जिसका प्रिंसिपल अम लगों को आप लोगों के लिए समझ रहे क्या देखो यहां पर यह नोट देख लो एन नोट औरमांट इन ऐंग्रिगेट उफ अड्एंग्रिगेट ऊवन इन ऋपन को मिला के maximum exemption by the employer maximum exemption देंगे हम to the extent of 2.7.5 like इतना ही exemption होगा लेकिन यहाँ पर देखो any annual accretion any annual accretion जो भी आपका income में annual accretion होने वाला है मतलब interest वगेरा interest dividend और any other amount in the similar nature shall be treated as a perquisites perquisites में इसको दादा detail में बोलूगा में to the extent it relates to contribution referred above मतलब क्या in excess of 7.5 like annual accretion जो आपका होने वाला है in excess of 7.5 उसके पर interest कमाऊगी वो भी आपका income होगा मैंने क्या बोला समझा आप लोगों को annual accretion का point समझ रापको यह क्या है annual accretion मतलब जितना principal exempt उतना interest exempt जितना principal taxable उसका interest भी taxable इबात क्लियर है यह ठीक है चलो फिर कुछ ना कुछ हम क्या कर लेते questions देख लेते अभी एक दो questions कर लेंगे तो आपको clarity आई जाएगी question में इसका discuss कर लेता हूं इतना ज्यादा difficult question है नहीं देखो mister a retires from services on 31st December 2020 after 25 years of service following are the particulars of his income and investment for the previous year 2021 basic pay दे दिया है उन्होंने nine month का इतना amount dearness allowance दे दिया इतना for nine month lump sum payment lump sum payment की बात करेंगे हम यहां पर lump sum payment received from unrecognized provident fund is a six lakh and deposit in ppf account इसका तो ATC में deduction मिलता है इसका तो यहां पर कोई लेना देना नहीं है मुझे बोलो lump sum payment received from unrecognized provident fund taxable होता है ना अभी तो बात क्या हमने lump sum payment from unrecognized provident fund will be taxable राइट राइट यहां लेकिए उसके चार पार्ट होते हैं उसके four parts होते हैं देखो ना withdrawal from URPF इसके four parts होते हैं employer employee contribution employer contribution interest on employee contribution and interest on employer contribution उसमें का employer के relation में जो होता है वो salary में taxable होता है employee contribution taxable ही नहीं होता और interest on employee contribution IFOS में tax होता है वही यह बात यहां पर आपको बताने जादा complicated है नहीं चीज़े out of the amount received from unrecognized fund employers contribution was 2,20,000 employers contribution employer का contribution and उसके उपर का interest 50,000 पर यह दोनों भी कौन से हेड में tax होंगे मुझे बता दो 220 प्लस 50 यह दोनों कौन से हेड में tax होंगे employer contribution बोलाया न कौन से हेड में taxable होंगे दोनों के दोनों taxable है हेड बता दो बस अरे इतना टाइम चैटिंग में तो चैटिंग में बता दो कौन से हेड में tax होगा employer contribution है ना IOS में tax होगा वेरी जुट ठेके ना employees contribution कैये टैक्से बलता इंप्लाई का खुद का contribution कुदीरीशिव कर रहा है बाद में तो नहीं यह नहीं है लेकिन इसके वर का interest taxable होगा लेकिन कौन से हेड में होगा यह taxable तो होगा लेकिन कौन से हेड में होगा यह आए फोस में टैक्सेबल होगा तो बस खाली प्रेजंटेशन देख लो अंसर का कैसे होगा सब्सक्राइब फॉएंटी फिप्टी जो पहला दिया था वो टू सेवेंटी यहां पर टैक्सेबल हो गया इफॉस में इंकम फ्रॉम अदर सोसस में 60 थाउदन टैक्सेबल हो ग जाता है फिर वो बोलते हैं वाट इफ वाट इफ फिन फंड मेंशन अब वाजर रेकगनाइज प्रोविडेंट फंड होता तो यह एक्जम्टी हो जाता क्योंकि यह बंदे ने यहां पर 25 यह का जॉब किया है जब 25 यह का जॉब किया मतलब फाइज से जादा किया है और य के क्वेशन इलस्ट्रेशन पढ़ लो एक अंसर अपने माइंड में डिसाइड कर लो और फिर हम लोग इसको लिख कर सॉल करेंगे हमको पढ़के सॉल नहीं करेंगे भी विल राइट एंड अन्डेस्टन इस क्वेशन लेकिन पहले आप लोग रीड कर लो अपनी हिसाब से सोच लो कि इस क्वेशन में आपको क्या क्या करना पड़ेगा ठीक है रीड कर लो एक बार प्लीज तो लेस्स स्टार्ट सॉल्विं क्वेशन नंबर एट Mr. B is working in XYZ Limited and has given the details of his income for the previous year 2021 you are required to compute his gross salary from the details given below चलो फटा फट कर लेते Mr. B क्या क्वेशन तो यह इलस्ट्रेशन एट है Assessi Mr. B legal status individual residential status OR PY2122 PY2021 PAN- whatever question has demanded we should write that only computation of gross salary two columns basic salary 10,000 per month तो मनलाघ तुट्र कॉलम में आ जाएगा दीए 50% दीए फॉर्मिंग पार्ट अफ रिटार्मेंट बदाट देजन इफिक मैं टैक्सिबिटी दीए तो पूरा टैक्सिबल होता है दीएरनेस अलावन्स यह 96 हो गया दीए कमिशन अजब परसेंटेज अब टैनोर जिरो पॉइंट वन परसेंट एंट टैनोर दूरिंग दे यर वस फिप्टी लाग तो आप निकाल के देखो यहां पर लोग मिस्टेक भी करते हैं देट एक वन परसेंट इस नॉट वन परसेंट इस जिरो पॉइंट वन परसेंट तो जिरो पॉइंट वन परसेंट अगर मैं करता हूं तो यह फाइथ हाउजन आ जाता है करनोर कमिशन 50 लाइक इंटू 0.1 परसेंट बोनस टाक्सेबल होगा ग्राचुटी 25,000 का है ग्राचुटी टाक्सेबल होगा की एक्जम्ट होगा यह जल्दी बोलो ग्राचुटी टाक्सेबल होगा कहीं पर भी नहीं बोलाई की एंप्लॉई ने रिटार्मिन किया है तो यह दूरिंग एंप्लॉईमेंट है इसलिए फुल्ले टाक्सेबल इसका तो एटी सी में डिडक्शन मिलता है इसका यहां पर कोई लेना देना नहीं है हां एंप्लॉईयर्स कॉंट्रिबिशन टू आर्पिएफ 20 परसेंट बेसिक पे यह इंकम माना जा सकता है एंप्लॉईयर्स कॉंट्रिबिशन आर्पिएफ इतना दिया जा रहा है सथ 20 परसेंट आफ बेसिक सालेरी तो इसका कितना है बेचारे का इस वणलाग 20,000 12 दू all यह 24,000 आता है इनर कॉल में लिखना पड़ेगा और यहां पर मुझे एक्जम्छन कंपीुट करना पड़ेगा यहां पर एक्जम्शन कंपीट करना पड़ेगा लिच लाग 20,000 है लाग 20,000 इन्टू यह 24,000 आता है इनर कॉलम में लिखना पड़ेगा और यहाँ पर मुझे एक्जम्शन कंप्यूट करना पड़ेगा यहाँ पर एक्जम्शन कंप्यूट करना पड़ेगा लेस एक्जम्शन अप्टू 12% of salary यह माइनेस होगा और नेट भार आएगा और देख लेते क्या क्या है इंटरेस्ट 13% का है तो इंटरेस्ट ऑन और पी एफ अधर अफ तर्टीन परसंट थर्टीन परसंट पर आपको 13% वाला तो 13,000 divided by 13 into 9.5 अगर आप करते हो तो आपको क्या मिलता है देखो 13,000 divided by 13 into 9.5 तो आपको 9,500 मिलेगा क्योंकि अपको 9.5% exempt किया हमने 9,500 माइनस कर दो तो 3,500 टैक्सेबल आजाता है उपर का 3.5% टैक्सेबल होगा प्रिंसिपल शायद एक लाक रुपया होगा शायद क्या होगा ही एक लाक रुपया तो अभी टोटल कर देंगे तो यह जो टोटल आएगा यहां पर यह आजाएगा ग्रॉस सालरी बच क्या गया खाली एक्जम्शन निकालना एक्जम्शन में वर्किंग नूट में दिखा रहा हूं आपको वर्किंग नूट नंबर वन एक्जम्शन इस एक्वल तो ट्वेल पर्सेंट ऑफ सालरी तो ट्वेल पर्सेंट ऑफ सालरी का मतलब होता है बेसिक सालरी प्लस डी ए इन टर्म्स प्लस टॉन ओवर कमिशन तो ट्वेल पर्सेंट ऑफ क्या क्या लेना पड़ेगा हमें ट्वेल पर्सेंट ऑफ लेना पड़ेगा बेसिक सालरी जो है 1,20000 बेसिक सालरी फवन लाइक ट्वेंटी ताउजन ले लिया हमेने यह देखो दिये पूरा पूरा 96,000 है लेकिन मुझे 50% ही चीए तो 50% of 96,000 प्लस टर्न ओवर कमिशन 5000 इसको सॉल करो तो 96,000 इंटू 50% करेंगे तो 48,000 होता है 48,000 प्लस 1,20,000 प्लस 5,000 यह होता है 12% of 1,73,000 इसका इंटू 12% कर लो तो 207,60 आता है एक दम्शन बोलो क्लियर है यह यही कैलकुलेशन पड़ाना था यह कैलकुलेशन के लिए रहे न 27,60 आगे तो यहाँ पर मैं डाल देता हू 27,60 27,60 में से यह माइनस कर दो 24,000 माइनस 27,60 माइनस कर दो तो यह आएगा नेट आउटर कॉलम में 32,40 अब पूरा टोटल लेलो 32,40 प्लस 3,500 प्लस 25,000 प्लस 40,000 प्लस 5,000 प्लस 96,000 प्लस 1,002,000 ग्रोस सैलेरी आजाएगा 2,92,740 कलिकुलेशन एर देख लेना क्या होगा तो 292,740 डूनाट कॉपी आज इस हमेशा आप सॉल किया करो आप भी कैल्सी वगरा यूज किया करो प्लीज किसी को कुछ डाउट होगा तो प्लीज पोछो सो पेज नमबर 113 CMA Inter के मॉडिल में एक वड़ो क्वेशन दिये होग डिसकस कर लेते पी एफ के उपर Mr. X has following salary structure basic pay है 10,000 का DA है 1,000 का commission है 2,000 का यह commission नहीं लेते कि यह fix commission है यह turnover commission नहीं है entertainment allowance का भी हमारा यहाँ पर PF में कुछ लेना देना नहीं होता X contributes 20,000 towards provident fund यह तो उसका खुद का है इसका deduction ATC में मिलता है an employer makes the matching concept contribution तो employer भी 20 सदार ही contribute कर रहा है यह taxable हो सकता है compute the gross salary of of X if is the government employee such provident fund is the statutory provident fund X is an Y limited employee such fund is a recognized provident fund and X is an employee of Z limited and unrecognized provident fund ऐसे उनने बोले सिंपल सी बाते ज़्यादा complicated नहीं है basic salary तो तीनों situation में 120, 120, 120 रहेगा 10,000 into 12 करेंगे तो commission जो उनको fix मिला है 2000 का तो वो तो 2000 भी सब जगा पर उतना ही रहेगा यह turn over commission नहीं है dearness allowance उनको 1000 रुप्य पर मंत मिलता है तो साल भर का उनोंने उनको मिल गया 12,000, 12,000, 12,000 यह भी fix है entertainment allowance भी उनको पूरा का पूरा मिलेगा इसमें कोई doubt नहीं है employers contribution मेरा income होता है तो 20,000 का income लिखा और क्योंकि यह case one में government employer SPF fully exempt मेंने आपको पढ़ाया हुआ है जितना भी employer contribute करेगा fully exempt हो जाएगा तो taxability में नहीं लाया इसलिए total salary इतना आया sir case B में क्या होता है case B में यह RPF है recognized provident fund है और क्योंकि यह recognized provident fund है इसका जो total होता है my dear friends इसका जो total होता है कितना 1,20,000 अच्छा DA को हमें अजिम करना पड़ेगा DA क्या करना है DA forming part of retirement benefit लेना है या not forming आपका model in the absence of information इसको forming part of retirement benefit पकड़ता है तो 1,20,000 प्लस 2,000 अब में करके दिखता हूँ पहले इन्टू 12% अगर में करूंगा नहीं नहीं मैं गरत ले लिया 1,20,000 प्लस DA लेना है ना DA कमिशन नहीं लेना है यह लेना है कितना किदर गया DA यह रहा यह रहा प्लस 12,000 लेना है तो 1,32,000 होता है उसका 12% अगर में लेता हूँ तो 15,820 आता है ठीक है ना तो 12% of salary यह यहाँ पर उन्होंने करके दिखाया हूँ है नीचे working note में 15,820 आएगा balance taxable हो जाएगा और अगर unrecognized provident fund होगा unrecognized provident fund होगा तो यहाँ पर fully exempt हो जाता है लेकिन retirement के बाद जब taxable होगा तो पूरा taxable हो जाता है तो वो बात आपको याद रखनी पड़ेंगी यहाँ पर यहाँ पर 12% of salary commission नहीं लिया गया DA को मान लिया गया कि यह DAT है और इसको यहाँ पर इन्होंने consider करके पूरे के पूरे के पर tax कर लिया है अब इन्होंने यहाँ पर एक चोटा सा एक्जामपल यह भी दिया हुआ है कि कभी-कभी URPF आपको नहीं लग रहा URPF कभी ना कभी दिन्दगी में आर्पीव बन सकता है URPF आर्पीव बन सकता है ना आगे जाके अरे जब fund established किया था तो unrecognized था बाद में उन्होंने सारे compliance को match करके अपने अपको recognize करा के लिया ऐसा हो सकता है ना कि funding change हो गया तो ऐसे किसमे क्या करेंगे सर यहाँ पर 8 साल तक तो contribute किया था वह 8 साल का contribution तो taxable होना था और उसके बाद यहाँ पर 12 साल contribute किया टोटल मेंने 20 साल contribute किया तब जब 20 साल के बाद जब आप पैसे withdraw करोगे जब withdraw करोगे तभी तो यह RPF होगा लेकिन जब आपने चालू किये थी तभी यह RPF होगा तो यहाँ तक जितना पैसा आपने किया है जिस दिन यह transfer हुआ है यह RPF से RPF तब इस year में इसको taxable किया करके रखता है गवर्मेंट तो यहाँ पर उननी हो सब लिका इतना काम का नहीं लेकिन पढ़ लेता हूँ अरगन अ अरगनाश किया जर्टबंजयू रखता हूँ नहीं है ऻी नहीं ओ स्नितना में फूषबर घट that would have been liable to income tax if recognition of the fund had been in force from the date of institution of the fund. However, in case of serious accounting difficulty, Commissioner may make summary of the calculation of such aggregate. Commissioner आपको help करेगा taxability निकालने के लिए. Such aggregate summits deemed to be the income registered by the employee in the previous year in which the recognition of the fund takes effect. Note on taxability of the conversion, Assisi cannot claim relief under Section 18. जाने दो, इतना कुछ बड़ी बात नहीं, मैंने बता दिया थेरी, एक इलस्टेशन देख लेते हैं, Mr. Sharma has appointed an accountant of ABC Limited, किसी company में accountant की job करते है Sharma जी, from 1st April 2018, since then he is working with the same company, the salary structure and increment details are as follows, इसको आपको पढ़ने आता है अभी, 5000-1000-8000-1500-14000, बोलो, can you read this? जब इसका appointment वा था, तो इसका पगार कितना होगा? 5000 per month, एक साल complete हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा? 6000 6000 दो साल हो जाएगे तो 7000 हो जाएगा, तीन साल हो जाएगे तो 8000 हो जाएगा, 8000 के बाद जब और एक साल complete होगा तो? 1500 बढ़ेगा तो यह rating में ने आप लोगों को पढ़ा दिया था, यह grade of salary बोलते है, DA का भी वैसा ही था, पहले 3500, then 5000 हो जाएगा तो 1000 से बढ़ेगा, he and his employer contribute 14% of the basic to the DA, जितना contribution होता है, उतना taxable नहीं होता है, जब transfer होगा तो taxable होगा, every year 9% interest is credited to such fund, on 1st April 2020, the fund get recognition, देखो, unrecognized fund को, unrecognized fund को recognition मिल गया, and the accumulated balance was a transfer to RFP, comment on the tax treatment of such transport balance, अब को इतना detail में नहीं पढ़ना चाहिए लेकिन दिखा देता हो भी answer है तो, statement showing transport balance, 14% off, 18-19 का और 19-20 का हमें balance निकालना पड़ेगा, sir 18-19 में salary कितना होगा शर्मा जी का, 18-19 के previous year में इनका salary होना चाहिए, देखो ना, कब इसने join किया था, 1st April 2018 को इन्होंने join किया था, at a scale of 5,000 रुपीद, तो 5,000 into, 5,000 into 12 करता हो में, तो मेरा salary आ जाता है 60,000 रुपीद, यह आ गया 60,000, तब ही मेरा DA कितना था, DA मेरा 3,000 था, 3,000 into 12 करता हूं, तो 36,000 आता है, तो यह उन्होंने कर दिया 36,000 प्लस 60,000 का, 96,000 का आपको लेना चाहिए, 14%, जो उन्होंने actual contribute किया, 13,440, next year में salary 1000 से बढ़ जाएगा, DA 1000 से बढ़ जाएगा, DA 500 से बढ़ जाएगा, तो इतना DA आ गया, इतना salary आ गया, मेरा total आ गया 15,000, 960 फिर से 14% ले लिया, सर, exempted कितना होता है, अगर RPF होता है, अगर आपका fund हो, तो सर, 12% of salary प्लस DA exempt हो जाता, तो 96,000 का और 1,14,000 का 12% exempt कर लिया, जो difference आता है, वो taxability में ले लिया, एक interest का कोई problem नहीं है, क्योंकि interest 9% ही मिल रहा था, और RPF पे interest का जो exemption है, वो 9.5% तक कर रहता है, current year contribution shall be treated as a RPF and taxable amount will be 2640, ये कैसे निकाला उन्होंने, 12% of salary फिर से वो लेना पड़ेगा, अभी current year का salary कितना हो गया रहेगा, शर्माज जी का, 5000 से चालू हुआता, तो 7000 हो गया रहेगा, अभी 7000 into 12 करेंगे, तो 84000 आता है, और DA कितना हो रहेगा, 3000 plus 500 plus 500, तो 4000 हो रहेगा, तो ये 48000, तो आपको पता है कि 14% contribute हो रहा है, 12% exempt हो जाएगा, current year का taxability इतना है, ये previous year का taxability है, ये दोनों amount taxable हो जाएगे, current year में, 4200 plus 2640, interest पूरा का पूरा exempt हो जाएगा, क्योंकि वो तो 9% है, 9.5% के नीचे ही है, तो पूरा exempt हो जाएगा, तो ये हमने बात कर ली, पूरे के पूरे provident fund की, इस से ज़्यादा provident fund में, light में कुछ नहीं हो सकता, जित्मा भी में ने पढ़ा है, I hope it was clear, अगर आप लोगों को कुछ doubt है particularly, तो please ask.